सामान्य मानवी के लिए अनेक नए अवसर बनाएगा ये बिजेट, more infrastructure, more investment, more growth और more jobs की नई संभावनाओं से भराव हुआ है और एक नया क्षेत्र और खुला है और वो है green jobs का ये बिजेट तत्कालिन आवशक्ताओं का भी समाधान करता है और देश के युवाओं के उजवल भविश को भी सुनिस्षित करता है ये पिछले कुछ गंटों से देख रहा हूँ जिस प्रकार से इस बजेट का हर खेत्र में स्वागत हुआ है सामान्य मानवी की जो सकारात्मक प्रतिक्रिया आई है उसने जन्ता जन्रादन की सेवा का हमारा उत्सा अनेक गुना बढ़ा दिया है जीवन के हर खेत्र में आधुनिकता आएं टेकनलोजी आएं जैसे किसान ड्रॉन हो बंदे भारा ट्रेन हो डिजिटल करेंसी हो बैंकिंग के खेत्र में डिजिटल यूनिट्स हो फाइविसी सर्विसीज का रोल आउट हो नेशनल हेल्थ के लिए डिजिटल इको सिस्टिम हो इनका लाव हमारे युवा हमारे मध्यमवर्ग गरीब दलीद पिछडे यह समी वर्गों को मिलेगा इस बजेट का एक महत्वपुन पहलू है गरीब का कल्यान हर गरीब के पास पकता घर हो नल से जलाता हो उसके पास साउचाले हो गैस की सुविदा हो इन सभी पर विशेष ध्यान दिया गया है इसके साथ ही आधुनिक इंटरनेट कनेक्टिविटी पर भी उतना ही जोर है जो भारत के पाहड़ी छेत्र है हिमालय का पुरा पट्टा जहां जीवन आसान बने वहां से पलायन ना हो इसे ध्यान में रखते हुए भी नई गोशना की गई है हिमाचल उत्राखन जमु किश्मीर नौर्थ इस ऐसे छेत्रों के लिए पहली बार देश्ट में परवत माला योजना शुरू की जा रही है यह योजना पहड़ों पर ट्रांस्पोर्टेशन और कनेक्टिविटी की आधुनिक ववस्ता का निर्मान करेगी और इससे हमारे देश के जो सीमावर्ती गाउं है बॉर्डर के गाउं है जिसका वाइब बड़ी ताकत मिलेगी भारत के कोटी कोटी जनों की आस्ता मां गंगा की सफाय के साथ साथ किसानों के कल्यान के लिए एक महत्वपूर्ण कदम उठाया गया है उत्तराखन, उत्तरप्रदेश, जारखन, बिहार, पस्चिमगा इन राज्यों में गंगा किनारे नेचुरल फार्मिंग को पोट्सान दिया जाएगा इससे मां गंगा की सफाय का जो अभियान है उसमें मां गंगा को केमिकल मुक्त करने में भी बहुत मड़ी मदद मिलेगी बजेट के प्रावधाम यह सुनिशित करने वाले हैं कि क्रशी लाब अप्रद हो इसमें नए आवसर हो नए एग्रिकल्टर स्टार्ट अप्स को प्रोसान देने के लिए विशेश फंड हो या फिर फूर प्रोसेसिंग उद्योग के लिए नया पैकेज इससे किसानों की आए बढ़ाने में बहुत मदद मिलेगी MSP खरीद के माध्यम से किसानों के खाते में सवा दो लाग करोड रुपे से भी जादा सीधे ट्रांसफर किये जा रहे हैं कोरोना काल में MSP यानि हमारे छोटे उद्योगों के मदद और उनकी सुरक्षा के लिए देश ने लगातार अनेक निर्णे लिए थे अनेक प्रकार की मदद पहुचाई थी इस बजेट में क्रेडिट गारंटी में रिकॉर्ड वृद्धी के साथ ही कई नई योजनाओं का एलान किया गया है डिफेंस के कैपिटल बजेट का 68% डोमेस्टीक इंडिस्टी को रिजर्व करने का भी बड़ा लाब भारत के MSME सेक्टर को मिलेगा ये आत्मन दिरभारता की तरफ बहुत बड़ा मजबूत कदम है साड़े साथ लाग करोड रुपिय के पप्लिक इन्वेस्टमेंट से अर्थ बबस्ता को नई गती के साथ ही छोटे और अन्य उद्योगों के लिए नए आउसर भी बनेंगे मैं वित्नमंत्री, निर्मला जी और उनकी पूरी टीम को इस पीपल फ्रेंडली और प्रोग्रेसिव बजेट के लिए बहुत-बहुत बधाई देता हूँ कल भारतिय जनता पार्टी ने मुझे सुबह ग्यारा बजे बजेट और आत्मंदिर भर वारत विशेपर बात करने के लिए निमंत्रित किया है कल ग्यारा बजेट मैं बजेट के इस विशेपर विस्तार से बात करूंगा आज इतना काफी है बहुत-बहुत धन्यवाद